शुसेना के बाद अब NCP ने भी कॉंग्रेस पर हमला बोला है। और कॉंग्रेस पर आरोपों की जड़ी लगा दी है। और 1996 में प्रधानमंतरी की भूमिका के लिए निश्रित रूप से सुभाविक उमिद्वार थे। लेकिन दिल्ली की भाई भतीजावाद ने इसमें अवरोध पैदा करने की कोशिश की। हाला कि प्रफोल पडेल की टिपड़ी पर कॉंग्रेस ने प्रतक्रिया देनी से इनकार किया है। लेकिन कॉंग्रेस के एक वरिष नेता ने कहा है कि पवार साल 1986 में कॉंग्रेस में फिर से शामिल हुई थे और दिल्ली में उनकी छवी ये थी कि वो एक निश्ठावान कॉंग्रेसी नहीं है। उन्होंने कहा कि पवार ने 1970 में भी पार्टी के खिलाब वित्रो किया था। वह दूसरी तरफ महराश में न्सीपी की सहयोगी शुसीना भी पवार की जमकर तारीब कर रही है। ऐसे में यूपिय के अधक्ष को लेकर शुरू हुआ विबाद, पुरधार मंतरी बनने तक पहुचने के बाद, तीनों दलों में राजनिती घमासान एक बार फिर बढ़ सकता है। बीरो रिपोर्ट, OMH News और भी वीडियोज देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।